यहा है सोनिया जी बिमार होने के कारण से वो एडी के सामने प्रस्तुत नहीं हो पाई और ये खबर मीडिया ने दिखाया है कल राहूल गांधी एडी के सामने प्रस्तुत होने क्या तारीख है प्रस्तुत होते हैं नहीं होते हैं वो कल बतायेगा किन्तु आश्चरे का विश है नैशनल हराल्ड को लेकर जिस प्रकार से एक नाटक नौटंकी करने का काम कांग्रेस पार्टी और खास करके गांधी परिवार कर रही है कहीं न कहीं ये उनके चोरी को साफ रूप से बता रहा है ये दर्शा रहा है कि कुछ ना कुछ गडबड़ है कुछ ना कुछ गांधी परिवार छुपाना चाहती है वरना ऐसा क्या है जो एडी के सामने प्रस्तुत होने से पहले अपने सारे सांसदों को दिल्ली बुलाया जा रहा है यहां सत्यागरह करने का ढोंग रचाया जा रहा है आज प्रशन उठता है कि सत्य को उजागर करिए यह सत्यागरह करने का ढोंग मत करिए जो हकीकत है जो सत्य है उस सत्य को आप बताये यह नौटं की करना بंद करी आज देश भर में कांगर्स के जो नेता हैं वो प्रेस कॉंफरेंस कर रहें यह देश भर में कहीं दिग्विजयाए सिंग और कहीं उनके प्रवक्ता वो प्रेस कॉंफरेंस करने से क्या हो जाएगा राहुल गांधी जाके E.D. के सामने सत्य को कबूल करे कि हाँ उन्होंने 500 करोड का गबन किया है नैशनल हेराल्ड के केस में उन्होंने जिस प्रकार की चोरी की है उस विशे को वो बताए इसी से दे रूल अफ दे लैंड वोड़ बी फॉलूड हमारे लिए ये अनिवार ये है कि आखिरकार ये नैशनल हेराल्ड केस क्या है इस विशे में आज आपको बताऊँ आपको पता होगा कि 1937 में जवाहाल नाल नहरू जो बाद में चलकर हिंदुस्तान के प्रदानमंत्री बने उन्होंने एक Associated Journal Company नामक AJL Associated Journal Limited नामक एक कमपनी बनाई इस कमपनी का काम था तीन अकबारों को च्छापना एक अंग्रेजी अकबार जिसका नाम National Herald है एक हिंदी में नवजीवन नामक का अकबार और उर्दु में कौमी आवाज ये तीन अकबार National Herald की जो कमपनी AJL थी ये च्छापती थी 1937 से पाँच हजार Freedom Fighters से उनसे पैसा जमा करके जवाहाल नाल नहरू ने ये शुरू किया था तो ये कमपनी जो है AJL ये पंडित जवाहाल नाल नहरू की कमपनी नहीं थी ये उनका व्यक्तिगत प्रॉपर्टी नहीं था ये पाँच हजार स्वतंत्रता सेनानियों के उनके द्वारा दिया हुआ डोनेशन के माध्यम से एक पब्लिक कमपनी थी जिसका काम था हिंदुस्तान के विशे को आगे बढ़ाना किन्तु चुकि ये कमपनी थी जो फ्रिडम फाइटर के द्वारा अरंब किया गया था तो पूरे हिंदुस्तान में कई स्थानों पर दिल्ली में, मुंबई में, हर्याना में, इंदोर में, भोपाल में इनको ओने पौने दाम पर प्राइम प्रॉपर्टी अलोकेट किया गया, जमीन दी गई आपने देखा है दिल्ली में इनकी प्रॉपर्टी कहा है, इनका ओफिस कहा है आज अगर उस स्थान का आंक्रन किया जाए और ये सभी प्रॉपरिटी के आंक्रन को जोड़ा जाए तो लगभग पांच हजार करोड की प्रॉपरिटी ये जो कमपनी है AJL उसके पास मौझूद थी Approximately 5000 करोड वर्थ प्रॉपरिटी वस प्रेजेंट विट AJL समय के साथ साथ ये जो AJL थी Associate Journal Limited ये अब लॉस में जाने लगी थी सत्तर के दसक में ही लॉस में जाने लगी थी और 2008 आते आते ये करजे में डूब गई थी और ये कमपनी बंद हो गई न्यूस पेपर चापना, नैशनल हराल चापना, नवजीवन चापना, उर्दू अकबार चापना ये बंद हो गया और ये commercial entity बन गई और ये जो करजा में डूबने का विशय मैंने आपके सामने लखा ये करजा लगभग 90 करोड रुपय का था 90 करोड वर्थ debt, वर्थ loan was taken by AJM ये लोन किसे लिया था? ये लोन लिया गया था Congress Party से astonishingly, Congress Party being a political party it was no business of granting a loan Congress के पास जो fund आता है, वो एक political party के पास fund आता है मगर Congress Party ने अपने fund में से 90 करोड रुपय लोन दिये Associated Journal Limited को कि तुम अपना दाना पानी चलाओ because Associated Journal Limited उस समय एक commercial entity बन गई थी पहला गलत काम पहला गलत काम जो Congress Party ने किया जिसमें सोनिया जी अध्यक्षार और मोतिलाल वोहरा जी उस समय Congress Party के ट्रेजरार थे ये पहला गलत काम किया कि 90 करोड रुपय लोन एक commercial entity को दिया पार्टी फंड में से दिया जो कि allowed नहीं है जो कि कानूनन एक जुर्म है और आपको जान के आश्चरी होगा ये जो AJL कंपनी थी इसके चेर्मेन कौन थे? इसके चेर्मेन भी मोतिलाल वोहरा थे मोतिलाल वोहरा की AJL कंपनी उसके चेर्मेन AJL और कॉंग्रेस पार्टी के ट्रेजरार कौन? कॉंग्रेस पार्टी के ट्रेजरार मोतिलाल वोहरा तो मोतिलाल वोहरा ने मोतिलाल वोहरा को 90 करोड का लोन दे दिया क्योंकि जो AJL के मोतिलाल वोहरा थे उन्होंने जाके सोनिया जी को कहा कि सोनिया जी सोनिया जी ये एजेयल अब चल नहीं पा रही है लॉस में जा रही है तो आप जरा मदद करिे कुछ लोन चाहिए तो सोनिया जी ने AJL के मोतिलाल वहरा जी को कहा अच्छा आप जरा कॉंग्रेस के मोतिलाल वहरा जी के पास जाएए वो हमारे ट्रेजरार है और उनसे बोलिए कि हमें लोन चाहिए तो AJL के मोतिलाल वहरा ने कॉंग्रेस के मोतिलाल वहरा को कहा हम एजरा 90 करोड का लोन दे दीजिए तो कॉंग्रेस के मोतिलाल वहरा ने AJL के मोतिलाल वहरा को 90 करोड दे दिया सोनिया जी के कहने पर इसके बाद क्या हुआ ये सोनिया गांधी, राहुल गांधी, मोतिलाल वोहरा ने मिलके एक और कंपणी बनाई उस कंपणी का नाम था यंग इंडिया लिमिटेड वैसे राहुल गांधी चिरंतन यंग कहते हैं अपने आपको शायद नाम भी इसलिए यंग इंडिया लिमिटेड रखा है तो यंग इंडिया लिमिटेड में डायरेक्टर कौन? सोनिया गांधी, राहूल गांधी, मोतिलाल वोरा इन्होंने मिलकर एक कमपनी खोली, यंग इंडिया लिमिटेड ने क्या किया? यंग इंडिया लिमिटेड ने सुनिया गांधी और राहुल गांधी ने मोतिलाल वोरा को बुलाया मोतिलाल वोरा जी सुनिये जरा मोतिलाल जी ने बुलाया येस मैडम तो सुनिया जी ने और राहुल जी ने मोतिलाल जी को कहा यंग इंडिया वाले मोतिलाल वहरा अब आप जाके जो मोतिलाल वहरा एजेल के हैं उनसे मिलिए और उनको बोलिए कि जो 90 करोड का लोन लिया था एजेल वो अब यंग इंडिया चुका देगी बदले में आप ये सारी कंपनी हमें बेच दीजी अच्छा तो जो यंग इंड पर AJL के मोतिलाल वहरा के पास गए और जाके AJL के मोतिलाल वहरा को बोला कि देखो सुनिया जी ने कहा है कि ये हमारी कमपनी है यंग इंडिया लिमिटेड आप अगर ये सारा कुछ हमें दे दोगे जितना शेयर है AJL का ये अगर यंग इंडिया लिमिटेड को दे दोगे तो जो 90 करोड का लोन आपने कांग्रेस के मोतिलाल वहरा से लिया है वो हम यंग इंडिया लिमिटेट के मोतिलाल वहरा चुका देंगे तो मोतिलाल वहरा जी ने का वह यह तो बहुत अच्छी बात है 90 करोड का लोन आप चुकाएंगे यंग इंडिया वाले मोतिलालब हो रहा तो ठीक है हम जो है सारे शेर अब आपको दे देते हैं यंग इंडिया को तो 10-10 रुपे के 9 करोड शेर बनाए गए और वो सारे शेर किसको दे दिये गए यंग इंडिया लिमिटेट को दे दिये गए उस समय AJL के पास 1057 शेर होल्डर थे उसमें सांती भूशन जो पूर्वर लौ मिनिस्टर वो भी थे मारकंडे काटजू जस्टिस काटजू जो हाई कोड़ और सुप्रीम कोड़ में रह चुके हैं वो भी थे मगर उन में से किसी से भी पूछा नहीं गया कि आप शेर होल्डर है क्या हम शेर को बेच सकते हैं बिना शेर होल्डर से पूछे AJL के मोतिलाल वोहरा ने सारे शेर उठा करके यंग इंडिया को दे दिया तो AJL अब प्रापर्टी किसकी हो गई AJL अब प्रापर्टी हो गई यंग इंडिया की और यंग इंडिया ने AJL को मात्र पचास लाक रुपए दिये फिफ्टी लाक रुपीज दिये और सारी प्रापर्टी हो गई यंग इंडिया की और साथी जो पांच हजार करोड रुपए की प्रापर्टी थी प्रापर्टी प्रपर्टी भारत वर्षका यंग इंडिया के नाम पे हो गए यंग इंडिया कमपणी सोनिया और राहुल जी ने आपको पता है कितने में शुरू किया था ओनली बाइप पैंग फाइव लाक रुपिया पे किया था पांच लाक रुपए में कमपणी आरंब करके पांच हज लार करोड की प्रॉपर्टी के मालकिन और मालिक सोनिया और राहुल गांधी बन गी उसके बाद क्या हुआ वो आप सुनेंगे तो और आश्चर इचकित हो जाएंगे उसके बाद जो सोनिया गांधी यंग इंडिया लिमिटेड में है सोनिया जी के पास यंग इंडिया लि फिर सोनिया जी ने मोतिलाल वोरा जी को बुलाया बुला जरा मोतिलाल जी आप अब जाके कॉंग्रेस के मोतिलाल वोरा से बात करो और उनसे रिक्वेस्ट करो कि जो 90 करोड का लोन लिया था एजेल के मोतिलाल वोरा ने उसे माफ कर दिया जाए तो यंग इंडिया के मोतिलाल वोरा से बोलते हैं कि सोनिया जी ने कहा है कि आप ये जो 90 करोड का लोन आपने AJL के मोतिलाल वोरा को दिया था उसे आप माफ कर दीजिए तो मोतिलाल वोरा जी ने बहुत बिल्कुल जै हो सोनिया जी, जै हो राहूल जी, माफ, 90 करोड का लोन माफ, आप सूचिए, 5 लाक रुपए खर्च करके सोनिया जी और राहूल जी ने 5 हजार करोड रुपए गबन किया है, यह है नैशनल हिराल्ड का केस, और आज दोनों माबेटे जो बेल पे बाहर हैं, आज वो कर रहे हैं, आज राहूल जी, आप अपने MPs को इखटा कर रहे हैं, आप सत्यागरह, यह सत्यागरह के नाम पे बदनामी हैं, महात्मा गांधी, बापू, पुझ्य बापू, जहां भी देख रहे होंगे, आज उनके आत्मा को भी तकलीफ हो रही होगी, कि यह जो नकली गा tomorrow, in front of the enforcement directorate, and tell the truth, accept that you have looted this country worth 5000 करोड, आप मानिये कि आपने 5000 करोड रुपे का गबन किया है, यही हकीकत है, ड्रामा से कुछ नहीं होने वाला है, राहूल जी, don't try to escape, don't try to escape the consequences of the rule of the country, कभी भी जो कानून है, उसके लंबे हाथ से बचनी की कोशिश, इस प्रकार के बचकानी हरकतों से और राजनिती करण करके नहीं करना चाहिए, यह issue कानून का है, यह विशय कानून का है, यह विशय राजनिती का नहीं है, इस कारण से, you should stop politicizing the whole issue, thank you so much, and we hope that राहूल इसका संग्यान लिया है, वो कभूल करेंगे, यह हम सोचते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you